Smart and Legal Guidance. Download the application now.
नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर मैं बहुत ज़रूरी जानकारी आप लोगों को बताऊंगा। जितने भी लॉ स्टूडेंट्स हैं और अपने जो लॉ ग्रेजुएट है ना, उन लोगों को सबसे ज़्यादा ज़रूरी ये वीडियो मैं बताने वाला हूं। और आप लोग ना एक गलती बहुत ज़्यादा करते हो, आप लोग जो है जो भी मैं वीडियो आपको प्रोवाइड कराता हूं आप पूरी वीडियो देखते नहीं हो, ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग स्किप करके अपना आगे पहुंचकर फिर आप चीज़ें देख लेते हो। जो मैं इंपॉर्टेंट बातें बताता हूँ ना वीडियोज़ के अपने बीच के अंदर जो हमारी बातें रहती हैं वो आप लोग अपनी स्किप कर जाते हो, देन आपको कंफ्यूजन होती है और जो इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताना चाहता हूं वो रह जाती है। तो आप लोग ऐसी गलती मत करिएगा। पूरी वीडियो में जो आपको बताता हूं पूरी वीडियो के अंदर ना जरूर से बेस्ट टू बेस्ट जानकारी मेरा ये कोशिश रहती है वो आपको प्रोवाइड कराने के लिए। तो आज इस वीडियो के अंदर ना एक बहुत बड़ा सॉल्यूशन मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा कि आप एक लॉ स्टूडेंट हो, आपको लगता है कि भाई मेरे पास अपना अभी पढ़ाई का प्रेशर है और मैं किसी एडवोकेट के पास जाकर अपनी इंटर्नशिप करना तो चाहता हूं लेकिन मैं अभी कर नहीं रहा ना, मेरे को अभी समझ में आ रहा कि मेरे को इंटर्नशिप करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। या तो दूसरी बात, आपको लगता है कि मेरे को इंटर्नशिप करनी है, मेरे पास टाइम भी है और मेरे को अब एक अच्छा वकील मिल, मिल जाए जो मुझे चीजें सिखा पाए, इन शॉर्ट मेरे को कोर्ट प्रोसीडिंग्स का मामला देखने को मिले ताकि मैं अपने नोट्स बना सकूं। जैसे मैंने अपनी प्रीवियस प्रीवियस वीडियोस में भी आपको टिप्स दे रखी हैं कि आप कोर्ट रूम में जाके बैठा करो, मैटर को देखा करो, कौन सा केस चल रहा है, कौन सा सेक्शन चल रहा है, कौन सी स्टेज चल रही है, सिविल केस है, क्रिमिनल केस है, कोई ट्राइब्यूनल का मैटर है, कौन सा मैटर चल रहा है, कोई मैट्रिमोनियल का मैटर चल रहा है, तो उसमें अपनी कॉपीज में बनाते चलिए कि भाई आज इस इस पर्टिकुलर कोर्ट में मैं बैठा था या बैठी थी, उस केस में मैंने आज चार केस देखे, एक सिविल केस देखा, एक क्रिमिनल देखा, एक मैट्रिमोनियल देखा, एक और सिविल केस देखा। तो जो मैट्रिमोनियल केस था उसकी स्टेज हमारी कहां तक पहुंच रही थी, जो सिविल केस था वो फैक्ट एंड इशू तक हमारा पहुंच गया था या नहीं पहुंच गया था। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं एक बहुत जरूरी जानकारी मैं आपको देना चाहता हूं। बहुत सारे एडवोकेट्स, यंग एडवोकेट्स परेशान होते हैं कि मेरे को अगर पर्टिकुलर कोई एप्लीकेशन फाइल करनी है कोर्ट के अंदर, मेरे को अगर कोई पर्टिकुलर केस फाइल करना है एक कोर्ट के अंदर, ट्राइब्यूनल के अंदर कोई एप्लीकेशन लगानी है, कोई गवर्नमेंट अथॉरिटी के पास में कोई एप्लीकेशन लगानी है, इनफैक्ट मेरे को अपने जहां पे मैं जॉब कर रहा हूं वहां पर कोई एप्लीकेशन लगानी है, तो उसका ड्राफ्ट का फॉर्मेट क्या होता है, सारे के सारे सभी लोगों के लिए मैंने एक सिंपल सॉल्यूशन आप सभी लोगों के लिए लेकर आ गया हूं। कंप्लीट आपको जो है चार हजार से ज्यादा ड्राफ्ट केवल और केवल 499 के अंदर आपके लिए मैं लेकर आ चुका हूं। केवल आपको मेरा स्मार्ट एंड लीगल गाइडेंस के नाम से एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद आपको अपनी स्क्रीन के ऊपर, अपनी एप्लीकेशन के ऊपर ही दिख जाएगा ये पर्टिकुलर ड्राफ्ट का ये पर्टिकुलर फॉर्मेट। तो वहां पर आपको 499 पे करने के बाद में कंप्लीट दुनिया संसार के, इंडिया के किसी भी कोने में आप वकालत करते हो, वहां पर आपको कोर्ट के अंदर एप्लीकेशन लगानी है, सूट फाइल करना है, कुछ भी करना है, सारे के सारे ड्राफ्ट आपको 100% एक्यूरेट, 100% एडिटेबल आपको देखने को मिलेंगे। आप अपने केस के हिसाब से, अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से उसको एडिट करके चेंज कर सकते हो और कंप्लीट आपको फॉर्मेट मिल जाएगा। कोर्ट का कोई ड्राफ्ट होता है, Income Tax, GST का कोई ड्राफ्ट होता है, Corporate Business का कोई ड्राफ्ट होता है, HR, लीगल फॉर्मेट्स सारे के सारे मैंने आपके लिए अपलोड कर दिए हैं। यहां पर जो है आपको एडॉप्शन का affidavit, agreement, application, appointment, अप्रेंटिसशिप, आर्बिट्रेशन का, असाइनमेंट, बैंकिंग, बॉन्ड एंड यहाँ पे एक्नॉलेजमेंट 100% एक्यूरेट है, याद रखिएगा। सारे के सारे कोर्ट के लीगल ड्राफ्ट, Income Tax के हिंदी वाले ड्राफ्ट भी मैंने अपलोड कर दिए हैं कि अगर कोई हिंदी में वकालत करता है और हिंदी के अंदर उसका एप्लीकेशन अपनी फाइल करनी होती है, हिंदी वाले भी मैंने ड्राफ्ट सारे के सारे डाल दिए हैं। Supreme court, high court, district court, civil court, tribunal, X Y Z, किसी भी जगह पे आपको ड्राफ्ट फाइल करना है तो ये कंप्लीट सॉल्यूशन मैंने आपके लिए ला चुका हूं। आपको smart and legal guidance application download करनी है, उसके बाद ये ड्राफ्ट सारे के सारे आपको मिल जाएंगे। क्रिमिनल केस था, वहां पे चार्ज फ्रेमिंग हो गई थी या नहीं हो गई थी, वगैरह वगैरह। अब ये चीजें सीखने के लिए आ, कौन सी स्टेज होती है, कब ट्रायल चालू होता है और कब ट्रायल चालू नहीं होता है, उससे पहले प्री ट्रायल की प्रोसेस कौन सी कौन सी होती है, ये चीज देखने के लिए आपको किसी कोर्ट रूम में बैठना पड़ेगा ना, कोई देखने पड़ेगी चीजें, उसके लिए वकील के साथ में इंटर्नशिप करनी पड़ेगी। बट मैं आज आपको एक ट्रिक बताऊंगा जिसकी वजह से आप लोग घर बैठे हुए ये सारी चीजें अपनी घर बैठे हुए इधर उधर कहीं जाने की जरूरत नहीं है, आप घर बैठे हुए सारी की सारी चीजें कोर्ट रूम का पूरा का पूरा स्ट्रक्चर घर बैठे अपना देख सकते हो। लाइव में आपको ये ट्रिक बताऊंगा, पूरे यूट्यूब पे आपको ये चीज देखने को नहीं मिलेगी, तो मेरी बात पे भरोसा रखना, बहुत ज्यादा फायदा होगा इसमें। इसमें क्या है, आपका इधर उधर धक्के खाने की जो आपका टाइम है वो बचेगा, वकील ढूंढने का टाइम है वो बचेगा, कोर्ट रूम में कौन से बैठूं कौन से नहीं बैठूं, यहां पे आपका टाइम जो है वो बचेगा। और घर बैठे हुए आप अपने कोर्ट रूम में बैठे होंगे, ऑनलाइन हियरिंग पूरी अटेंड कर रहे होंगे, कौन सी स्टेज चल रही होगी, पूरा का पूरा पिक्चर आपके सामने चल रही होगी, अपने घर बैठे अपने नोट्स बना सकोगे, जो कि आप खुद अपना प्रैक्टिकली कोर्ट में बैठ के नोट्स बनाते, इधर उधर ढूंढते चीजों को, घर बैठे आपको सारी चीजें मिल रही हैं। वो कैसे, मैं आपको दिखाता हूं। तो सबसे पहले आपको क्या देखना है, गूगल ओपन कर लेना है। मैं दिल्ली हाई कोर्ट का आपको बता देता हूं। तो दिल्ली हाई कोर्ट का हमने यहाँ पे टाइप करा तो ये दिल्ली हाई कोर्ट का अपना वेबसाइट आ जाएगी, तो हम ये वेबसाइट खोल लेंगे। तो ये दिल्ली हाई कोर्ट की ऑफिशियल वेबसाइट खुल गई है। आप कोई भी अदर कोर्ट्स का अपना, कोई अदर हाई कोर्ट्स का अपना देख सकते हो कि आप लोगों के मन में हो कि यार मेरे को हाई कोर्ट के अंदर प्रैक्टिस करनी है, हाई कोर्ट के वकील के साथ में बैठकर प्रैक्टिस करनी है, हाई कोर्ट के अंदर जो हियरिंग चल रही है, लाइव हियरिंग मुझे वो देखनी है, मुझे सीखना है, मुझे नोट्स बनाने हैं, कौन से कोर्ट में कौन सी स्टेज चल रही है केस की वो देखनी है, सीखनी है, तो घर बैठे काम हो जाएगा। जैसे ही हमारे दिल्ली हाई कोर्ट की वेबसाइट खुल गई है तो यहाँ पे हम कॉज लिस्ट पे क्लिक करेंगे। कॉज लिस्ट पे क्लिक करने के बाद ये देखो सारे के सारे केस के आपके मुद्दे आ गए हैं कि भाई देखो एक अगस्त पे दिल्ली हाई कोर्ट में ये सारे मुद्दे हैं जो भी सुनवाई पे चढ़े हुए हैं। तो अगर मैं पहले इस पे पीडीएफ पे क्लिक कर देता हूं, यहाँ पे लिखा है ना व्यू एंड डाउनलोड, तो ये व्यू एंड डाउनलोड पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप ये क्लिक करोगे तो आपके सामने ये पीडीएफ ओपन हो गई है। इसका मतलब है ये एक तरीके से आपको परफॉर्मा दे रहे हैं कि कौन से जज साहब बैठे हुए इस पर्टिकुलर केस की सुनवाई कर रहे होंगे, ठीक है, कौन कौन से काउंसिल्स हैं और कौन कौन से लोग होंगे, पिटिशनर कौन है, रिस्पोंडेंट कौन है, वगैरह वगैरह, ये सारी चीज आपको आ जाएंगी। अब मुझे देखनी है हियरिंग। अब यहां पे लिखा है ना click here for video कॉलिंग, ठीक है, वीडियो कॉन्फ्रेंस, तो ये लिंक है आपको। जैसे आप इस लिंक पे क्लिक करोगे, ठीक है, इस लिंक पे क्लिक करने के बाद ऐसा आपके सामने इंटरफेस आ जाएगा। अब ये वेबएक्स का लिखा है ना, ये ओपन वेबएक्स, अब ये ओपन वेबएक्स आपको जो है अपना सॉफ्टवेयर अपना लैपटॉप के अंदर इंस्टॉल करना पड़ेगा, या मोबाइल के अंदर भी आप आराम से देख सकते हो। मोबाइल के अंदर आपको ये डाउनलोड करना पड़ेगा ओपन वेबएक्स। जैसे ही ओपन वेबएक्स अपना सॉफ्टवेयर डाउनलोड डाउनलोड कर लोगे तो उसके बाद जब आपके सॉफ्टवेयर खुलेगा, लॉन्च मीटिंग पे क्लिक कर दोगे, आप डायरेक्ट अपना कोर्ट हियरिंग पे अपना चले जाओगे और आपका भी नाम यहाँ पे कोर्ट हियरिंग के तौर पे शो हो जाएगा। और याद रखिएगा, it is very very important, आप एक court hearing, live court hearing में आप ज्वाइन हुए हो तो जैसे कि अगर मैं प्रैक्टिकली कोर्ट में जाऊंगा, ठीक है, एज अ इंटर्न के तौर पे, एज अ लॉ ग्रेजुएट के तौर पे, लेकिन मेरा केस का कोई लेना देना नहीं है, मैं एक सीखने के लिए जा रहा हूं, तो क्या मैं कोर्ट में खड़े होकर अपनी आवाज कर सकता हूं या मैं कुछ बोल सकता हूं? नहीं बोल सकता। एक डेकोरम होता है ना कोर्ट का। ऐसे ही आपको लाइव कोर्ट हियरिंग में ये मेंटेन करके रखना है। मीटिंग ज्वाइन करते दौरान आपको दो चीजें का सबसे ज्यादा जरूरी ध्यान रखना है, आपका माइक म्यूट रहना चाहिए, आपका जो कैमरा है वो ऑफ रहना चाहिए। You are not allowed to open your camera and to open your mic. अगर ये गलती आप करोगे और अगर पॉइंट आउट होगी तो याद रखिएगा आप लोग आप लोगों के ऊपर एक्शन भी लिया जा सकता है, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का आपके ऊपर चार्ज भी लगाया जा सकता है। इससे बेहतर यही है, अरे यार थोड़ा कॉमन सेंस से सोचो, अगर मैं प्रैक्टिकल कोर्ट में जाऊंगा तो अगर ऐसे कोई बदतमीजी करूंगा या कोई शोर करूंगा तो ऑब्वियसली मेरे साथ जब भी तो कॉन्सिक्वेंसेस मुझे फेस करने को मिलेंगी। ऐसी सेम केस आपका लाइव हियरिंग पे भी है, तो ये मत सोचेगा कि नहीं यार लाइव हियरिंग पे कुछ रिस्की है, प्रैक्टिकल जाने में रिस्की नहीं है, दोनों सेम चीज है। आप ये बात को अपने ध्यान रखिएगा कि कोर्ट का एक अपना डेकोरम होता है। आप कोर्ट रूम में आ रहे हो, आओ, कोई दिक्कत नहीं है, लाइव ज्वाइन करना चाहते हो, कर रहे हो सीखने के लिए, कोई दिक्कत नहीं है, ज्वाइन हो, कोई रोकेगा टोकेगा नहीं आपको, ऐसे मीटिंग से कोई नहीं हटा देगा बिना वजह, बट डेकोरम मेंटेन करके रखो, अपनी पार्ट पे आप सही रहोगे तो कोई इशू नहीं आएगा। चीजें सीखने आए हो, चुपचाप देखो जो कोर्ट की प्रोसीडिंग्स चल रही है, नोट डाउन करते रहो कॉपीज के अंदर कि मुझे कोर्ट के सामने कैसे प्रेजेंट करना होता है अपने आप को, जो ये वकील साहब हैं ये कैसे एटिकेट्स अपने कोर्ट के आगे रख रहे हैं और क्या क्या चीजों को, क्या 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 शब्दों का मुझे पालन करना होता है, किस भाषा का मेरे को इस्तेमाल करना होता है, किस लहजे में मुझे भाषा का इस्तेमाल करना होता है। तो ये सारी चीजें आपको घर बैठे हुए बहुत ही, मतलब मैं कहूंगा सबसे बेस्ट चीज है, जब से ये ऑनलाइन हियरिंग वगैरह आई है ना, तो बेस्ट चीज़ है। फ़ायदा जितना उठा सकते हो ना उठाओ। आधे से ज़्यादा लोगों को तो इन चीज़ों के बारे में पता ही नहीं होता, जो कि बहुत ज़्यादा गलत बात है यार। एक आप एडवोकेट और आपको ये चीज़ों के बारे में नहीं पता होगा तो वेरी बैड। बट मैं आपको पूरी पूरी मदद करता रहता हूँ, नई नई चीज़ें, नई नए टिप्स, नई नई ट्रिक्स आप लोगों के लिए लाते रहता हूँ। ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जो हैं अपना सीखते रहें, लॉ स्टूडेंट हो या लॉ ग्रेजुएट हो, एक घंटा अपना दिया करो, बहुत फायदा होगा लाइफ में, याद रखिएगा। तो ऐसी डेली बातें, नई नई चीजें आप देखना चाहते हो तो आपकी ड्यूटी क्या है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके, वीडियो को शेयर करके, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। और कोई भी डाउट आता है, कोई भी कंफ्यूजन आती है तो प्लीज कमेंट बॉक्स के अंदर अपना पॉइंट ऑफ व्यू जरूर रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। थैंक यू, धन्यवाद।